और अब रुक करते हैं अगली खबर का। भारत बायोटेक इंटरनेशनल लिमिटेड की कोरोना वैक्सीन 15 अगस्त तक लोगों के इस्तेमाल के लिए लॉन्च की जा सकती है। इस वैक्सीन को लेकर आईसीएमआर और भारत बायोटेक इंटरनेशनल लिमिटेड साथ काम कर रही है। ये प्रोजेक्ट सरकार की सबसे बड़ी प्राथमिकताओं वाला प्रोजेक्ट बताया जा रहा है।
आईसीएमआर और बीबीआईएल दोनों मिलकर वैक्सीन के प्री क्लिनिकल और क्लिनिकल डेवलपमेंट के लिए काम भी कर रहे हैं। आईसीएमआर के महानिदेशक बलराम भार्गव ने उन अस्पतालों को चिट्ठी लिखी है जहां इस वैक्सीन का ट्रायल किया जाना है और ये ट्रायल शुरू भी होने जा रहा है सात जुलाई से। साथ ही चिट्ठी में ये निर्देश भी है कि किस तरह से जो नियम होंगे उनका पालन किया जाना है और अगर नहीं किया गया पालन तो गंभीरता से इसे लिया जाएगा। हम रुक करते सीधा हमारे सहयोगी परिमल कुमार का। परिमल, बहुत बड़ी एक ही राहत की खबर है कि ये जो दवाई है अब ये कोवैक्सीन लॉन्च होने जा रही है, लेकिन इंतजार क्योंकि बहुत लंबे वक्त से हो रहा है तो लग रहा है कि जल्दी आ जाए अगर ये दवाई तैयार है। पंद्रह अगस्त तक का वक्त क्यों लिया जा रहा है?
देखिए, बहुत दिन हमने आशंकाओं में बिताया है और अब संभावनाओं का दिन आज आप मान सकते हैं, क्योंकि दो दो चीज बड़ी है उसमें। एक तो पहली चीज ये कि भारत बायोटेक के वैक्सीन को लेकर 15 अगस्त को लॉन्च करने की तैयारी है, यानी आपने जो ट्रायल था, ट्रायल को पूरा करने का निर्देश दिया है कि ट्रायल लिमिटेड टाइम में पूरा हो जाए ताकि 15 अगस्त तक इसको हम लॉन्च कर पाएं। और उसी के लिहाज से ये चिट्ठी जो है, जो आईसीएमआर चीफ है उन्होंने लिखा है ये चिट्ठी, और अपने आप में एक उपलब्धि मानी जाएगी क्योंकि वैक्सीन को लेकर पहले भी कहा जाता था कि कई साल लगते हैं वैक्सीन को बनाने में, लेकिन अभी जो प्राथमिकता है भारत की नहीं दुनिया भर की कि वैक्सीन को डेवलप करे, और पहला इंडिजीनियस यानी घरेलू वैक्सीन होगा जो भारत में बनाया गया वैक्सीन होगा, और कारगर इस लिहाज से भी हो सकता है और होगा क्योंकि एनआईवी पुणे ने जिस वायरस को स्ट्रेन को अलग किया था, सेपरेट किया था, एनआईवी पुणे और भारत बायोटेक ने मिलकर इस वैक्सीन को तैयार किया जिसमें प्री क्लिनिकल ट्रायल किया गया, अब ह्यूमन ट्रायल में दोनों फेज से इसको गुजरना है, तो एक संभावना बहुत ज्यादा टिकी हुई इस वैक्सीन पर। लेकिन अदिति, यहां पर एक चीज और अहम है कि कल देर रात डीसीजीआई ने, जो drug controller general of India हैं, उन्होंने जाइडस कैडिला को भी अनुमति दे दी है वैक्सीन के क्लिनिकल ट्रायल के लिए। यानी अब दो कंपनी हो गई है भारत में जो क्लिनिकल ट्रायल करेगी, जाइडस कैडिला और दूसरी तरफ भारत बायोटेक। यानी दोनों कंपनियों पे आप उम्मीद जो है सीधे तौर पे वैक्सीन को लेके ही उम्मीद है। कभी भी ये सवाल जब पूछा जाता था कि कोरोना कब तक खत्म होगा, तो सीधे तौर पे जवाब एक ही चीज मिलती थी कि कोई साइंटिफिक ब्रेक थ्रू हो तभी जाके इससे निजात पाया जा सकता है। वो साइंटिफिक साइंटिफिक ब्रेक थ्रू को लेकर अब हमें संभावनाएं दिखनी शुरू हो गई है और एक डेट भी मुकर्रर एक तरीके से हो रहा है जहां पे उम्मीद जताई जा रही है कि 15 अगस्त को जो भारत बायोटेक की वैक्सीन है कोवैक्सीन, उसको लॉन्च कर दिया जाए तो एक बड़ी राहत की खबर हो सकती है, क्योंकि अब क्लिनिकल ट्रायल में ही पता चलेगा कि आखिर इस तरह इसके रिजल्ट कितने हैं और किस तरीके से ये कारगर है और किस तरीके से ये काम कर रही है। लेकिन उसके बाद लॉन्च करने की पूरी तैयारी है। तो जिस हिसाब से अनुमति मिली थी भारत बायोटेक को और जिस हिसाब से साथ मिला था आईसीएमआर का और एनआईवी पुणे का, तो उम्मीद बहुत ज्यादा टिकी हुई इस वैक्सीन को लेकर।
जी, उम्मीद बहुत ज़्यादा टिकी हुई है इस वैक्सीन पर। बहुत बहुत शुक्रिया यहाँ पर परिमल आपका। और इस वैक्सीन का सभी को इंतजार है। 15 अगस्त को भारत बायोटेक इंटरनेशनल लिमिटेड की तरफ से कोवैक्सीन, जो कि कोरोना के लिए वैक्सीन बताई जा रही है, वो आ रही है। और दूसरी तरफ जायडस कैडिला को भी अनुमति मिल गई है ह्यूमन ट्रायल के लिए। अब देखते हैं कि ये कितना उम्मीदों भरा होगा और इसका रिजल्ट क्या कुछ रहने वाला।